नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज अड़तीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। पारिवारिक व्यापार है इनका, अभी कर्ज से ये परेशान है, तो आगे के विषय में जानना चाहते हैं कि ये जो कर्ज से इनको परेशानी है ये कब तक रहेगी और आगे का जीवन कैसा रहेगा, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इस विषय पर भी जानना है। और जब बहुत ज़्यादा कर्ज हो जाते हैं तो मानसिक टेंशन भी रहता है, तो क्या इनके हाथ से ये कर्ज दिख रहा है या फिर किसी और तरीके से कर्ज का निर्धारण किया जाएगा। तो मैं आपको दो बात बताना चाहूँगा। अगर आपका स्वयं का कोई व्यापार है, समझिएगा मेरी बात को, आपका अगर आपका कोई ओन अपना व्यापार है तो फिर कर्ज के बारे में आपने प्रश्न किया तो समझ में आता है कि वो आपका खुद का है। लेकिन अगर आप किसी के अधीन कार्य कर रहे हैं तो फिर व्यापारिक दृष्टिकोण से आपके हाथ पर कर्ज नहीं भी दिख सकता है। बहुत बड़ी बात आपको बता रहा हूं मैं, क्योंकि जब आप किसी के अधीन कार्य करते हैं या चाहे वो आपके परिवार के ही क्यों ना हो, तो हो सकता है आपके पिताजी के कारण भी जीवन पर कर्ज हुआ हो, हो सकता है आपके पिताजी के हाथ के कारण भी आपके धंधे पर दिक्कत आई हो। तो ये चीज़ें संभव है, इसलिए मैं आपका हाथ देख लेता हूं। अगर मुझे आपके हाथ से दिखा तो ठीक है, नहीं दिखा तो मैं आपको बता दूंगा ये आपके हाथ पर कर्ज की स्थिति नहीं दिख रही है। लेकिन हाँ, कहीं ना कहीं आप भी उससे जुड़े हुए तो हैं, तो आपके हाथ पर कोई ना कोई स्थिति जरूर दिखेगी, क्योंकि परेशानी के योग अगर आपके हाथ पर भी होंगे तभी जाके आप तनाव में हैं और इस प्रकार की समस्याओं से ग्रसित हैं। तो पहले तो मैं नेगेटिव चीज़ देखना चाहूँगा, उसके बाद आगे के बारे में विचार करेंगे अपन। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज़ से पहले नेगेटिव चीज़ की बात कर लूँ, जी हाँ, कुछ कुछ राहु रेखाएं हाथ पर हैं, थोड़ा समस्याओं को बताती तो है, कर्ज दे सकती है, मानसिक प्रताड़ना दे सकती है, द्वंद्व दे सकती है, कंफ्यूजन्स दे सकती है, बहुत सामान्य बात है। अब इसके बाद कर्ज के लिए आपको एक ग्रह देखना है बहुत ईमानदारी पूर्वक। आप अपने बृहस्पति पर गौर जरूर कर लें। अगर कोई भी व्यक्ति कर्ज के बारे में जानना चाहता है, कर्ज के बारे में समझना चाहता है, तो उसका बृहस्पति वो देख ले तो वो समझ जाएगा। अगर बृहस्पति पूरा डाउन होगा तो ये जातक के जीवन में कर्ज की स्थिति को बढ़ा देता है, बहुत सामान्य बात है। तो इसके लिए आप बृहस्पति का उपाय कर लें। और पारिवारिक दिक्कतों को भी बताता ही बताता है, तो कहीं ना कहीं पारिवारिक दिक्कतें भी आपके जीवन पर चल ही रही है, कहीं ना कहीं पारिवारिक समस्या भी आपके जीवन पर चल ही रही है। तो यहाँ तो मैं देख पा रहा हूँ, यह तो मैं देख पा रहा हूँ, लेकिन बात यहाँ पर यह है कि बृहस्पति आपका गड़बड़ है तो पारिवारिक समस्याएं, कर्ज, इन सब की स्थिति को तो ये बता ही रहा है। इसके उपरांत इसके उपरांत इसके उपरांत अगर मैं और चीज़ों पर बात कर लूँ, अगर और चीज़ों को गहराई पूर्वक समझ लूँ, तो आप इसका रेमेडी कर ले, आपके जीवन पर से ये समस्या कम से कम खत्म हो जाएगी। ये मैं आपको लिखित रूप से दे सकता हूँ। तो इसका आप रेमेडी ज़रूर से कर लें। पहली बात तो ये हो गई। अब दूसरी बात, राहु रेखा थोड़ा समस्या दिया। तीसरा, बुध रेखा बहुत ज़्यादा कष्ट में है, तो ये थोड़े से अभाव को ज़रूर बताता है। इस केस में जातक के जीवन में थोड़ा सा अभाव ज़रूर होता है, ये तो मैं देख पा रहा हूँ, ये तो मैं समझ पा रहा हूँ। चलिए, ये तो हो गई बात, ये तो हो गई महत्वपूर्ण बात। अब बात करते हैं पॉजिटिव चीज़ की तरफ। आपके आगे के जीवन में बहुत बड़ी तरक्की के योग भी बने हैं, आपके आगे के जीवन में बहुत अधिक धन आने के योग भी बने हैं, ये भी आपकी मुझे हथेली दिखा रही है। तो आइए एक एक करके इस चीज़ को बड़ी बारीकी पूर्वक समझ लेते हैं और जान लेते हैं और बताने का प्रयास भी करते हैं क्या क्या चीज़ें हाथ पर बनी है। और तो सबसे पहले चीज़ अगर आप देखोगे पॉजिटिविटी में, तो भाग्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है, बड़ी कमाल। और 36 वर्ष के बाद तो इसने बहुत रिकॉर्ड तोड़ा है। 36 वर्ष के बाद ये भाग्य रेखा कुछ ज़्यादा ही शानदार है, ये भाग्य रेखा कुछ ज़्यादा ही अद्वितीय है। और ये वाली भाग्य रेखा भी कितनी ज़बरदस्त, मतलब बेहतरीन। अगर मैं आगे देखूँ तो एक ज़बरदस्त सूर्य रेखा ये नज़र आ रही है, यहाँ से भी एक ट्रायंगल है। ये वाली ट्रायंगल भी बिल्कुल सामान्य नहीं है। ये वाले त्रिभुज को भी हम बहुत ही अच्छा मानते हैं, बहुत ही अच्छा समझते हैं, क्योंकि ये जातक के जीवन में धन को बताती है। और 36 वर्ष के बाद जो आपकी भाग्य रेखा ने दो ब्रांचेस लिया है ना, ये आपको ज़्यादा पैसा देगा, ये आपको ज़्यादा तरक्की देगा, ये आपको ज़्यादा प्रगति देगा। ये मैं आपको लिखित रूप से लिखित रूप से दे सकता हूँ। तो 36 वर्ष के बाद समय बेहतर है। बाकी जो उपाय है वो मैं आपको ज़रूर बता दूंगा, वो मैं आपको ज़रूर समझा दूंगा, आप चिंता ना करें। चलिए जी, ये तो हो गई बात। अब आगे अगर मैं देख लूँ और चीज़ों पर और क्या पॉजिटिविटी है, तो जीवन रेखा पर प्रगति की रेखा, इस केस में जातक के जीवन में प्रगति व तरक्की होती है। तो यहाँ पर मंगल रेखा भी बड़ी शानदार है, बड़ी आला दर्जे की है, तो ये भी जातक को बचाव कराती है। प्लेनेटरी कंडीशंस अच्छे हैं तो राज्यों कारक स्थिति है, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी, कंफर्टेबल लाइफ रहेगी, इस बात में कोई कोई टेंशन नहीं है। अब जीवन रेखा से आगे के विषय में क्लियर कर देते हैं। जो प्रश्न था वो मैंने सुन लिया, तो यहाँ पर मैं आपके आगे के जीवन को देखना चाहूंगा, समझना चाहूंगा, बताना चाहूंगा। तो मैं जीवन रेखा से आगे के लाइफ को बहुत अच्छे तरीके से कवर करने का प्रयास करता हूं ताकि आपको भी समझने में आसानी हो। तो यहां पर से ये माइंड रेखा, जीवन रेखा इंडिपेंडेंट हो गए महज सोलह सत्रह वर्ष की आयु से। ये आगे एक दिक्कत के योग थे लगभग 18 वर्ष में, 20 में तरक्की था, एक 22 में था, फिर एक 24 में था, एक लगभग 26 में था, एक 28 30 के आसपास था। 30 के बाद थोड़ी दिक्कतें आपके जीवन पर रही है लगभग 40 तक, मैं उपाय दे दूंगा। फिर एक लगभग 42 वर्ष में तरक्की था, फिर एक लगभग 45 में था, फिर एक लगभग 50 में था, फिर एक लगभग बावन में था। आगे भी ये कुछ यात, सफलता या यात्रा के योग कह लो, जो कि विदेशी धरती से धनलाभ या यात्राओं का सूचक होती है। ये एक और बड़ी तरक्की आपके जीवन के अंतिम पड़ाव लगभग सत्तर वर्ष के आसपास है। एक फिश जैसी आकृति आकस्मिक धनलाभ को बताता है।
आगे भी मंगल रेखा बहुत शानदार है, बहुत ज़बरदस्त है। लग्जूरियस लाइफ के पूरे योग बने हैं, नो डाउट। थोड़ा स्ट्रेस का योग यहाँ पर दिख रहा था मुझे। बाकी ये मनी मैनेजमेंट की रेखा कितनी बढ़िया, कितनी बेजोड़। ये मनी मैनेजमेंट की रेखा जातक को पैसा दिलाती है। शादी के बाद की भाग्योदय बताते हैं और ज़बरदस्त आपका शुक्र है। तो ये भी जातक के जीवन में धन आगमन को का सूचक है, धन को देता है, धन को बताता है, धन की फ्लो को दिखाता है। हाँ, मंगल भी बढ़िया है तो एनर्जेटिक है, एनर्जी, पराक्रम, समर्पण कोई डाउट नहीं है। जातक एनर्जेटिक रूप से कार्य करते हैं, जीवन पर सफलता को प्राप्त करते हैं, जीवन पर सफलता और जीवन पर तरक्की को भी ऐसे व्यक्ति जरूर प्राप्त करते हैं, नो डाउट। अगर मैं आगे और चीज़ों को देख लूँ और चीज़ों को समझ लूँ तो शुक्र और मंगल जिस भी व्यक्ति का प्रबल हो, ये अपने जीवन में खास करके कभी विशेष तनाव में नहीं रहते हैं। जितना ही तनाव जीवन पर आ जाए, जितना ही परेशानी जीवन पर आ जाए, तो ये कहीं ना कहीं उससे उबरने का प्रयास करते हैं और उससे बहुत हद तक, बहुत हद तक उबर भी जाते हैं, नो डाउट। चलिए, ये तो होगी पॉजिटिविटी, नेगेटिविटी क्वेश्चंस। अभी और भी चीज़ों पर विचार करेंगे हथेली के अध्ययन से। तो गजब का थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, ये वह आकृति है। जब भी सपोर्ट चाहिए जिंदगी पर मिल जाएगा। डिजायर्स के अच्छे लाइन है तो बड़े महत्वाकांक्षी, ऐसे व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी होते हैं। महत्वाकांक्षी इतने ज़्यादा, डिजायर्स इतने ज़्यादा कि किसको शब्दों में वर्णन नहीं किया जा सकता है। ऐसे व्यक्ति अपने दम पर सफलता को प्राप्त करते हैं, तरक्की को प्राप्त करते हैं। गजब का थंब है तो व्यक्तित्व बहुत शानदार, झुकेंगे नहीं। समझदारी के लूप काफ़ी अच्छी समझदार है। फिंगर पर खड़ी रेखा है, दिल के बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। ये टिंड करे अच्छी धार्मिक आस्था, सैटर्न फिंगर लंबी मेहनती, सूर्य फिंगर हिम्मत को बता रहा है। फिंगर के बीच में गैप है। थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति के होते हैं, ऐसे व्यक्ति का खर्च ज़्यादा होता है कमाई के कंपैरिजन में, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, चलता रहता है जीवन पर। और ये फिंगर लंबे खड़े हैं तो अच्छी क्रिएटिविटी है, अच्छी समझदारी है। बाकी जो भी रेमेडीज़ वगैरह है वो तो मैं आपको ज़रूर दे दूंगा। अभी बृहस्पति आपका पूरा डैमेज है, लेकिन कुछ परोपकारी रेखाएं हैं सबके लिए करना चाहते हैं तो इस बृहस्पति का आप यथाशीघ्र उपाय कर लें, ताकि आप जीवन पर तरक्की को प्राप्त कर पाएं, ताकि आप जीवन पर सफलता को प्राप्त कर पाएं और आगे बढ़ पाएं। इसके बाद देखो तो माइंड रेखा अच्छी है, दिमाग के तेज है, हृदय रेखा काफ़ी शानदार है, थोड़ा भावुकता दिख रही है मुझे। आगे आगे हृदय रेखा भी बहुत ज़बरदस्त है, विष्णु योग का फॉर्मेशन है, रूटीन को फॉलो करने वाले हैं, नो डाउट। ऐसे व्यक्ति रूटीन को फॉलो करके चलते हैं और जीवन पर आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं। यहाँ से दबाव है तो काफ़ी मेहनती है। यहाँ पर लाइन ऑफ एजुकेशन कितना बढ़िया, बहुत समझदार। सूर्य रेखा बहुत ज़बरदस्त है, ट्रायंगल्स है जो नेगेटिविटी खत्म कर रही है। छत्तीस के बाद की भाग्य रेखा अच्छी है, दो ब्रांचेस के साथ है, बेनिफिट तो कराएगी, बेनिफिट तो कराएगी, तरक्की तो देगी, सफलता तो देगी, नो डाउट। यहाँ पर देखो बुध पे खड़ी रेखा है, दिमाग तेज है, सनमड़करी अच्छी है तो बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। यही पर पैतृक संपत्ति का भी साथ है, तो जातक को पैतृक संपत्ति का भी साथ मिलता है, नो डाउट। गजब का दोनों मंगल है तो एनर्जेटिक तो है ही। मंगल तो आपके पराक्रम एनर्जी को तो बता ही देता है, साथ ही साथ धनागमन को भी बताता है, साथ ही साथ अपने दम पर सफलता प्राप्त करने के एक समर्पण को भी बताता है। चंद्रमा बढ़िया है, ज़िंदगी पर जब चाहिए पैसे आ ही जाएँगे, धन को लेकर विशेषतम दिक्कत नहीं रहती, विशेष कोई दिक्कत नहीं रहती, धन जब भी चाहिए ज़िंदगी पर आ ही जाते हैं, नो डाउट नो डाउट। अगर मैं आगे बात कर लूँ तो भाग्य रेखा शुरुआती दौर से ठीक नहीं थी, थोड़ा भाग्य को लेकर दिक्कत रहा, लेकिन आगे की भाग्य रेखा बड़ी ज़बरदस्त है। लगभग अट्ठाईसवें वर्ष की आयु के बाद भाग्य रेखा ने कोई किंतु परंतु उत्पन्न नहीं किया, मतलब जातक के जीवन में तरक्की को बता रहा है। बुद्ध रेखा थोड़ा कम सार्थक है, जिस वजह से थोड़ी प्रॉब्लम्स आती है। तो अगर ये बुद्ध रेखा सार्थक हो जाए तो प्रॉब्लम्स कहाँ आएँगे जीवन पर, फिर फिर तो जीवन पर सफलता होगी, फिर तो जीवन पर तरक्की होगी। बाकी मैं उपाय दे दूंगा। ये था इनके तली का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट करें, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे साथ तरह का दिखा के सही जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकर आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।